हेलो फ्रेंद्स आज किस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ इगनु का ओनलाइन इग्जामिनेशन फॉर्म कैसे फिल करना है यह हम इस वीडियो में बताने वाला है तो वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से हम अपने मॉबाइल या ल गुगल ऑपन किया हो गुगल मैं आपको टाइब करना है सिंपले सी यह टाइब कना एगनु के वारेटने वारेह गनीच किषिस तरह की इंटरर साय गा यहाँ पर прим को यहां पर दिया हुआ है एक्जामनेशन फॉर्म एगनु यहां पर आपको संप्ली क्लिक करना है दन क्लिक करने के बाद कुछ गाइडलाइन्स और इंस्ट्रक्शन वगरा यहां पर दिये रहेंगे यह जैसे कि यहां फिर देट दिया रहेगा कि कब तक लास्ट डेट है जैसे कि यहां देख सकते हैं कि आप 15th मैं 2020 यह लास्ट डेट है इस तरीके से आप देख सकते हैं और यह सारा इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद नीचे स्कॉल करेंगे और आपको बता दें कि पर सब्जेक्ट का फी है 1.500 रुपिया 150 रुपीज पर सब्जेक्ट ठीक है ऐसे स्क्रॉल करेंगे स्क्रॉल करने के बाद नीचे आएंगे नीचे आने के बाद सिंपल से आपको यहाँ पर I hereby undertake यहाँ पर आपको टिक आउट करना है टिक आउट करने के बाद प्रोशीट फिल ऑनलाइन एग्जामनेशन फॉर्म ठीक है यहाँ पर दो अप्शन आपको मिलेंगे चेक फोर स्टेटस इफ अल्रडी रेजिस्टर्ड अगर आपने रेजिस्टर्ड कर चुका है तो स्टेटस यहाँ से चेक कर सकते हैं नहीं तो अगर आप फॉर्म फिल अप करना चाते हैं तो प्रोशीट फिल ऑनलाइन एग्जामनेशन फॉर्म पे क्लिक करना है इसके बाद सिंपल से आपको इन्रॉल्मेंट नंबर यहाँ डालना है आपका जो भी enrollment number है यहाँ आप फिल करेंगे ठीक है फिल करने के बाद आपको जाना होगा select reason में select examination center reason में आपको click करना होगा आपका जो भी reason है जिस reason से आप इगनुम में study कर रहे हैं वो reason यहाँ पर choose करेंगे ठीक है simply मैं रांची से study कर रहा हूँ तो रांची से हम रांची चीज़ कर लिए इसके वाद simply आपको नीचे आना होगा और submit button पर click करना होगा जैसे आप submit button पर click करेंगे आपके सामने इस तरह के interface खुल के आ जाएगा यहाँ पर आपको click है to view exam center code यहां से आप exam center code का पता लगा सकते हैं अगर आप चाहते हैं एगनुमी एक ऐसा study center है जहां कहीं से भी अगर माली जाप रांची में study कर रहे हैं और किसी दूसरे state में है और वहां आप exam देना चाहते हैं तो यह सुविदा इगनुम देती है ठीक है तो जिस state या जिस city में आप examination center चाहते हैं वहां का आपको code नहीं पता तो यहां साब simply click करके पता कर सकते हैं तो जैसे हमको examination center हमें बोकारो में दे रहा है तो बोकारो हम यहां पर लिखा हुआ है इंटर अटलिस्ट थ्री करेक्टर तक थ्री करेक्टर हमने फिल कर दिया फिर यहां पर इंटर करेंगे तो पता चल गया कि यह examination CT जो है बोकारो इगनुम स्टेडी सेंटर है इसका कितना code है 3207 यहां से पता कर लिए 3207 और इसके बाद हम यहां से close कर दिये close करने के बाद य क्लिक कर दिये इंटर क्लिक हो चुका है और इसके बाद नीचे आना होगा और यहां आपको अपना एड्रेस फिल करना है यह तो एड्मिशन के टाइम में एड्रस और ड्रडी फिल किया हो रहता है फिर भी अगर कहीं अड्रस छुटा हुआ है तो यहां पर आफ फिल कर सकत है ठीक है उसके बाद डेटर बर्त यहां देना होता है आपका डेटर बर्त जो भी है यह नहीं है तोनों कर सकते हैं फिर आप अपना एमेल इडी dois यहां से डाल सकते हैं आप अपना email id जो भी है आपका email id यहां पर डाल दीजे यहां email id डालने के बाद आपको यह mobile number अगर चेंज करना चाहते हैं admission के time में जो mobile number आपने दिया था तो आप उसको चेंज कर सकते हैं यहां पर दोबारा से mobile number फील कर सकते हैं then फिर आपको यह पर आधार number आधार नवर चलिए मैं आधार नमचीन के बाद आधार नमचीन और पही पहलуш करने के बाद अपके जो भी कोर्स है उस नकाउस को को यहां पर आपको option wise देना होगा जैसे कि first option में bhde 108 है तो हम bhde 108 चीज़ करेंगे second में option है ESO 13 आपका जो भी admission के time में आपने जो subject select किया था वो examination form में वही फिल करना है simply हम यहाँ choose करेंगे ESO 13 उसके बाद आपको जो भी आपने subject choose किया था वही है वही आपको select करना यहाँ पर तो मैं यहाँ पर select कर रहा हूं ESO 14 ठीक है उसकी बाद FST 1 FST 01 simple से मैंने यह चार सब्जेक्ट मैंने चार सब्जेक्ट का admission लिया था second year में तो मैंने चार सब्जेक्ट चूज़ कर लिया फिर यह option आएगा our assignment submitted और विल भी submitted latest by यह assignment के बारे में यहाँ पर पूच रहा है कि आपने assignment यह जो चार सब्जेक्ट अपने चीज किया जिन जिनके बारे में आप form फिल अफ कर रहे हैं यह subject के बारे में तो उनका assignment क्या आपने इगनोर में जमा कर दिया कि आपको हां करना होगा क्यूंकि आपने जमा का अलरडी किया हुआ मतला आपको जमा करना होगा constitution form से पहले लेकिन इस बार coronavirus के छलते यह option दिया हुआ है कि 31 मैं तक आप जमा कर सकते हैं और 15 μας ऐills कतँ अप सकते हैं तो इसमें आपको यह सिंका ही यह तारा कुछ देग लें कि एक बार सही है कि》 Cabinet सारा सही है कोंध लिगिए अगर गEMA झाल आप इस तारा कुछ के सब्राइब को स्ब्राइब करने अब से आपको निचे स्कॉल करके आना होगा और यहां पर सब्मीट के सील बटन पर क्लीक करना होगा कि समिट बटन पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफिस आपके सामने खुल किया जाएगा देख सकते हैं आपने जो जो सब्जेक्ट यूज किया है देखिए उसके बाद मोडो पैमेंट पैमेंट का ऑप्शन खुल किया जाएगा ठीक है यहाँ पर आपके option पर क्लिक करना होगा पेनाओ पर क्लिक कर दिये इसके बाद यह चार सब्जेक्ट है और पर सब्जेक्ट का डेर सो डेल सो करके यानि कितना हो रहा है चेहेसो चेहेसो रिपर कटेगा So Mac पैमेंट पर हम क्लिक करेंगे सिंपली से कुछ चीज तर अगर इंटरफीस खुल किया जाएगा जैसे आप मैक प्रमेंट पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद सिंपल आपको क्या करना है आपको यहां पर चीज करना है पेवित पेवित कैसे पेग करेंगे आपका डेविट कार्ड है अगर दूसरा बैंक किसी दूसरी बैंक का है तो अधर बैंक डेविट कार्ड आपको चीज करना होगा तो मेरा दूसरा बैंक का है तो मैं चीज कर रहा हूं और बैंक डेविट कार्ड या फिर आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी आप पेमेंट कर सकते हैं तो फिर मैं मेरे प कर रहा हूं रुपे काड़ डेविट काड़ को क्लिक करने के बाद आपको जो काड़ नमर है वो काड़ नमर आपको संपले सी यहां पर फिल करना होगा सारा कुछ फिल करने के बाद आपको यहां पर पेनाओ पर क्लिक करना होगा पिए आएगा पेनाओ पे क्लिक करने के बाद आपके रेजिटर्ट मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा जो भी आपने रेजिटर्ट किया है बैंक के साथ उसमें एक ओटीपी आएगा और वह ओटीपी यहां पर डालना है होटीपी फिल करने के बाद सब्मिट करना होगा आपका फॉर्म फिलप हो चुका है ठीक है आपने फॉर्म फिलप कर लिया कंट्रोल नंबर मिल गया इसका आप स्क्रिंशॉट लेकि रख सकते हैं ठीक है या फिर आपका रेजिटर्ट मोबाइल पर मैसेज चल जाएगा सब्सक्राइब करने के बाद हम यहां पर एक दूसरा टाव ले लेते हैं यहां लिखते हैं एगनू कि फोर्म कि फिल लफ कि स्टेटस कि इन फॉर्म फिलफ स्टेटस क्लिक करेंगे सर्च करेंगे सर्च करेंगे बाद स्क्रॉल करेंगे यहां पर हम सिंपल से क्लिक करेंगे अब तो यहां पर दो ऑप्शन खुल के आ रहा है मतलब इन्रॉल्मेंट नंबर और डेटर बर्थ दोनों देना पड़ेगा तब आप पता लगा सकते हैं कि आपने फॉर्म फिलप किया है कि नहीं मतलब आप चेक कर सकत करने के बाद जैसा कि अब देख सकते हैं कि हमने फॉर्म फिलप कर लिया है ठीक है यहां कंट्रोल नंबर पर क्लिक करेंगे अब कंट्रोल नंबर पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमको एकनोलजमेंट स्लिप मेल चुका है ठीक है यह मेरे एक दोस्त का है जिनका मैंन मैं फॉर्म फीलप किया है है । तो यह देख सकते हैं यहां से आप ne लेशकते हैं मैंने अवी प्रिफर किया था कि आप कौन सा ब्राउजर का इस्तें माल करेंगे तो मैंने कहा की क्रॉम का यूस करेंगे ताकि जब यह Live करने के बाद print out निकालेंगे print out तो यह PDF में automatic सा सेव हो जाएगा ठीक है यहां से हैसे करके हम एपोर साइज में सेव करेंगे इस PDF को एपोर साइज में ठीक है और इसको हम ऐसे करके सेव कर रहे हैं तो दोस्तों यह मेरा सेव हो चुका है ठीक है दोस्तों इस तरीके से आप अपना इगनू का फॉर्म फिलफ कर सकते हैं ओनलाइन वीडियो आपको कैसे लेगी वीडियो अच्छी लेगा तो वीडियो को कर दीजे लाइक मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई